हे गाइस गुड मॉनिंग यह है इस मॉनिंग का पसारा यह सब अब में क्टीन करने जा रही हूँ और चाई हम लोग पी चुके हैं मॉनिंग की और बहुत सारा काम बाकी है आज देखती हूँ आलू प्यास के सबजी और यह बनाऊंगी पूरी यलो वाली पूरी और यह नही क्या मानूं कुछ काम की नहीं आने वाली है आप लोग को पता हो तो मुझे कमेंट्स करके जरूर से बताईएगा और यहां पे मैंने मटकी भीगा के रखी है रात को पानी भी रिमेव कर दिया है इसको स्प्राउट आएंगे अच्छे तब में सबची बनाऊंगी इसकी त अब चैस्वार और चलिए आपको लेके चलती हूं अभी कीचेन में मेरे और मैंने बनाया है कांदा आलू का सबजी और अब देखती हूं अथिती को पूछती हूं पूरी खाएगी परोठा खाएगी या रोटी खाएगी आठा मैने सान लिया है तो वह बनाने जा रही हू और बाबरे इतनी गर्मी है मतलब रोज मेरे वीडियो में यही होता है कि कितनी गर्मी है कितनी गर्मी है और खाना खाने चलती हूं नीचे कीचन में शोनो रोटी खाएगी पूरी खाएगी परोठा खाएगी क्या खाएगी तीन आप्शन है रोटी पूरी परोठा क्या बनाओं पूरी बनाओं नहीं तो रोटी बना लेती हूं फिर गीवली रोटी खाने हूं मुझे बहुत अच्छी लगते हैं पूरी पर यह लड़की को ना जराबी ओईली पसंद नहीं है अच्छी आपको सब्जी तो मेरी मैं कब से बना चुकी हूं सब्जी रेडी है मेरी थोड़ी सब्जी बनाई हूं मैंने क्योंकि मैं तो अच्छार के साथ रोड़ी खाने वाली हूं कूयल बूली कू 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 वह आवाज आ रहा है आपको देखिए कितना मस्ता आवाज आ रहा है और बाहर गार्डन में इतने फ्लार्स खिले है ना आपको गार्डन में अब तो मैंने सब कुछ लॉक कर दिया है नहीं तो आपको गार्डन में लेके चलती थी इतने सारे फ्लार्स खिले है इतना मज़ा आता है देखके भी पार्लर पे जाने का प्लान हुआ और मैं रेडी हुई और आधे रस्ते तक पहुच भी गई थी और फिर मॉटरमेलन लिया और फिर से घर पे आ गई अपिसे घर टोडने कि मेरा के शाम का बिजनेस के सरा रता है जाफ से आने वाले ट्रेंस से आते हैं और फिर वापस मतलब आते-आते करवाते हैं तो मेरा वैसा बिजनेस है तो आज संडे है तो आज मैंने सोचा नहीं चलो घर पे चलती हूँ सोचा मैं जाती हूँ पारलर पे पर फिर सोचा नहीं नहीं चलो घर पे चलती हूँ और घर पे आ गई ऐसी ही हूँ अभी 10-12 दिन उसके बाद में regular पारलर पे जाऊंगी सारे अपर विस वढ़ गया है और लेजी आउतार में आ गई हूँ मैं अपने चाही इतना फटा फट पी आना कि न पुछ बाद जाना है जाना है करके अभी पकाती हूँ बिग्मेंटेशन का दवाई शाम हो गई सोच रहे क्या खाना बनाओ बस दुफिर होती नहीं और सुभी का लंच का टेंशन उसके बाद शाम होती है तो रात के डीनर का टेंशन लाइफ ऐसे चल रही है ना कि पुछो मत मॉर्निंग काईज यहाँ पे मेरी चाई पक रही है यहाँ थोड़ा दूठ था उसको मैंने करम करके देख लिया कैंकर देख यहाँ विगडा ना हो और यह करम पानी रेड़ी है पीने के लिए और अब अतितिक उठाओंगी चाई पीने के लिए सुब्ह उठके मोटर चालू कर दी है एक दिन के बाद एक दिन पानी आता है तो मोटर चालू करना भी बहुत ज़रूरी था और मुबाइल की पूरी पैटरे डाउन हो गई है ठैंक गॉड दूद बिगडा नहीं है ये मैंने मटकी बिगाई थी तो आज सबजी इसकी बन जाएगी देखे किते अच्छे स्प्राउट आ गया है तो मैंने सुचा चलिया सुबह सुबह आपको गार्डन की सेर कराती हूँ और देखे कि ने फ्लार्स खिले हुए हैं मेरे गार्डन में आप भी देखे न बहुत खुश हो जाएंगे कि मेरे कितने सारे फ्लार्स खिले हैं गार्डन में बैक कैमरे से बताती हूँ मैं आपको है ना कहां से दिखाऊं और कहां से नहीं देखिए आखों से उसका नजरा इतना अच्छा आ रहा है ना पूछो मत बहुत सारे फ्लार्स के लिए हैं बहुत सारे मतलब कहां से दिखाऊं और कहां से नहीं ऐसा हो रहा है यह देखिए पूरे जुन के जुन लगे हुए यह पूरा एक प्लांटे जिसमें बहुत सारे फ्लार्स खिले है और वो नारियल के जाड़ पे तो उपर तो खिले ही हैं बहुत सारे यहां पे ना इस पे स्क्रिरल इतनी नाच्टी रहती है कि पूछो मत मुबाइल में चार्ज नहीं है फिर वे मैं आपको दिखा रही हूँ कि देख लीजिएगा और यह पता ने किसकी बेल है निकली हुई है बड़ी हो गई है रोज पानी डालती हूँ ना यह मेरे बेली पत्र का जाड़ है और मैंने ना पूदीना हो गया था तो वो उख चुक क्या किस चीज का है पता नहीं अर्स तो इतने सुन्दर है सुबह सुबह ना दिल खुश कर देता है यह इतने सारे फ्लार्स देखके देखे क्या मस्ता फ्लार्स खिले हुए है चलिए अब उठाते हैं अति ठीको और पिते हैं चाई कि मेरे कुकर का हाल अल्वेज यही हाल है सिटी नहीं बचती है और पानी निकल जाता है आज मैं बैटके ऑनलाइन कुकर सर्च करती हूं यह न मेरा बहुत नुकसान हो रहा है इस तरह से वालनट न दीमाग बढ़ाता है इसलिए न मैंने थोड़े वालनट फूर के रख दिया है इसमे बढ़ता है बादाम-काजू और मोने को तो बरती हूँ मन्नक को मन्नक को बोलते है पता नहीं क्या बनाताओ पर यह फूर्ड के भढ़ने थे इसलिए आज यह काम पहले कर द इससे बोलते हैं ना दिमाग बढ़ता है देखते हैं दिमाग कितना बढ़ता है